नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 21 जनवरी 2024 है और मैं बात करूंगा RattanIndia Power limited के शेयर्स के बारे में। दोस्तों, RattanIndia पावर्स का quarterly results फाइनेंशियल ईयर 2024 का q3 का results आने वाला है और दोस्तों वो results काफ़ी चौंकाने वाला हो सकता है, जिससे कि RattanIndia पावर्स के शेयर्स में ज़बरदस्त उठापटक हो सकती है। तो दोस्तों चलते हैं सबसे पहले कि अभी जो RattanIndia पावर्स का quarterly results Q3 आना है वो 23 जनवरी 2024 को घोषित होगा, यानी कि मंगलवार को शेयर बाज़ार में इसके जब results आएंगे तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त उठापटक हो सकती है। तो 23 जनवरी 2024 को RattanIndia पावर्स के जो भी शेयर होल्डर्स हैं या जो ट्रेडिंग करते हैं वो ज़रा काफ़ी होशियार रहें इस दिन, क्योंकि बाज़ार में काफ़ी RattanIndia पावर्स का शेयर उठापटक वाला हो सकता है। तो दोस्तों इसी संबंध में जो अभी लेटेस्ट खबर निकल कर के आई है RattanIndia पावर्स के शेयर्स में, वो आपको बता देता हूँ कि वो काफ़ी अच्छी है, rattanIndia के लिए गुड न्यूज़ है। और वो कल 20 जनवरी 2024 को खबर निकल कर के आई है। दोस्तों एनसीएलटी में एक ज़बरदस्त अपील की गई थी इंसॉल्वेंसी के लिए और वो था Shapoorji Pallonji and company private limited की तरफ से। और, और दोस्तों अब खबर बहुत ही शानदार आ चुकी है कि सिन्नार थर्मल power limited जो कि इस समय RattanIndia पावर्स की सब्सिडियरी है, वो अब इस केस में बरी हो चुके हैं, यानी कि एनसीएलटी ने जो केस दायर किया गया था rattanIndia की सब्सिडियरी के सापेक्ष में वो डिसमिस कर दिया गया है। तो इस तरह से ये RattanIndia पावर्स के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है। तो दोस्तों इसके साथ ही जो rattanIndia में अभी लेटेस्ट में पिछले क्वार्टर्स में जो अच्छी खबरें जो रही हैं उनमें से 21 नवंबर 2023 को ये सूचना आई थी कि कोटक बैंक से 1125 करोड़ का इनके ऊपर सीनियर सिक्योर्ड डेट था, जिसको कि इन्होंने जून 2023 में प्राप्त किया था और उसमें से अब प्रीपेमेंट भी करना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, प्रीपेमेंट एक सौ उन्यासी करोड़ का 21 नवंबर 2023 को किया था और साथ ही जो रीपेमेंट की इनकी शर्तें हैं उसे पचासी करोड़ का भी पेमेंट कर दिया। इस तरह से बताया जा रहा है कि rattan India के पास अब कोटक India का मात्र आठ सौ इकसठ करोड़ ही रह गया है। तो हम ये समझ सकते हैं कि जब प्री पेमेंट्स RattanIndia power कर रही है किसी बैंक के डेट्स को, तो इसका मतलब हो गया कि कंपनी के पास फंड्स ठीक ठाक अवेलेबल है। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है RattanIndia पावर्स के बारे में। आप दोस्तों चलते हैं एक शानदार results को जानने के लिए कि आखिर क्या सिचुएशन बन सकती है इस Q three financial year चौबीस यानी कि अक्टूबर से लेकर के दिसंबर 2023 वाले क्वार्टर्स में। तो दोस्तों उसको जानने के लिए हमें क्यू टू फाइनेंशियल ईयर 2024 का सहारा लेना पड़ेगा कि उसमें क्या results घोषित हुए थे। तो दोस्तों सितंबर 2023 के क्यू टू में टोटल इनकम RattanIndia पावर्स में आई थी आठ सौ इक्यानवे करोड़ की, जबकि उससे पिछले वाले क्यू टू सितंबर 22 में 722 करोड़ की टोटल इनकम आई थी। तो उसमें भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई थी टोटल इनकम में। और नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो पिछले क्यू टू सितंबर तेईस वाले में RattanIndia power ने लॉस घोषित किया था इक्कीस दशमलव चौवन करोड़ का, जबकि उससे पिछले साल सितंबर 22 वाले क्वार्टर्स में नेट प्रॉफिट में 11 करोड़ का प्रॉफिट था। तो नेट प्रॉफिट में जो अभी पिछले क्यू टू सितंबर तेईस में लॉस दिखाया गया है, तो अब ये उम्मीद की जा रही है कि अब ये जो क्यू थ्री आएगा क्या इसमें भी लॉस दिखाया जाएगा। तो दोस्तों समझते हैं कि मार्केट्स के जो एक्सपर्ट इस समय बाज़ार में हैं वो क्या अपनी एक्सपेक्टेशन व्यक्त कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो क्यू थ्री फाइनेंशियल ईयर चौबीस का रिजल्ट expected है, इसमें टोटल इनकम rattanIndia पावर्स की पहुंच सकती है बढ़कर के 950 करोड़ के आसपास, जबकि नेट प्रॉफिट में फिर से प्रॉफिट आ सकता है और वो 20 से 25 करोड़ का। तो इस समय जो पिछले क्यू टू सितंबर तेईस वाले में लॉस की इनके ऊपर दाग लगा था वो अब इस क्वार्टर्स में फिर से धुल सकता है और 20 से 25 करोड़ तक का प्रॉफिट भी आ सकता है। जैसा कि इस समय आजकल power सेक्टर्स काफ़ी अच्छा चल रहा है, अच्छी डिमांड चल रही है और आने वाले समय में भी अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है। तो इन सबको देखते हुए कंपनी की इस समय पोजीशंस अच्छी दिख रही है, तो उसमें टोटल इनकम और नेट प्रॉफिट में इजाफा हो सकता है। तो ये एक्सपेक्टेशन को मान करके हम समझते हैं कि अब RattanIndia पावर्स के शेयर्स में क्या हो सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि अभी पिछले 20 जनवरी 2024 को RattanIndia पावर्स का एनएससी में रेट बंद हुआ है, वो दस रुपये पचपन पैसे पर और वो हाफ परसेंट डाउन है। दोस्तों, मालूम होना चाहिए कि 20 जनवरी 2024 को शनिवार था और एनएससी बीएसई पर स्पेशल ट्रेडिंग चली थी, तो उस दिन दस रुपये पचपन पैसे पर RattanIndia Power का शेयर आ चुका है। आप इंट्राडे चार्ट में भी देखेंगे तो दिन दोपहर में तो ज़बरदस्त तेज़ी थी और ये ग्यारह रुपये पाँच पैसे तक पहुंच गया था, जबकि इससे पिछले वाले दिन यानी कि 19 जनवरी को दस रुपये साठ पैसे पर ही बंद हुआ था। तो हाई ग्यारह रुपये पाँच पैसे तक पहुंच गया और यदि इसका 52 वीक्स हाई जानेंगे तो 11 जनवरी 2024 को ग्यारह रुपये सत्तर पैसे था, जबकि 52 वीक्स लो 29 मार्च 2023 को दो रुपये अस्सी पैसे था। तो यदि इस तरह से देखा जाए तो ये लगभग साढ़े तीन गुना इस समय अपने 52 वीक्स लो से ऊपर चल रहा है। तो हम बिल्कुल ये मांग चलते हैं कि इस समय 52 वीक्स हाई के बिल्कुल नज़दीक ट्रेडिंग चल रही है, क्योंकि ये एक्सपेक्टेशन चल रही है कि जो RattanIndia पावर्स के Q three financial year चौबीस का results आएगा वो काफ़ी दमदार हो सकता है। और तो अब ज़्यादा समय नहीं बचा इसके q3 के results आने में, और उससे अब ये उम्मीद बंधी है कि इसके शेयर्स में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हो सकती है। जैसा कि आजकल power सेक्टर्स में शेयरों में ज़बरदस्त बूम चल रहा है, तेज़ी चल रही है। कई शेयर्स इस समय छः सात गुने तक अपने 52 वीक्स लो से आगे बढ़त बना चुके हैं। तो RattanIndia पावर्स के शेयर्स में आप q3 का results देख करके परचेजिंग कर सकते हैं या उससे पहले भी शेयर्स को आप माल उठा करके अपने पास रख सकते हैं। तो दोस्तों, इस उठापटक में जो q3 का results होगा उससे पहले तो यही है कि कुछ माल को बटोर करके आप यदि रख लेंगे तो शॉर्ट टर्म में अच्छा पैसा बना सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए तो बेहतरीन कंपनी है ही।
तो दोस्तों, मेरी तरफ से आप सभी लोग RattanIndia पावर्स के शेयर से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में अच्छा प्रॉफिट कमाएं, साथ ही आपके पैसे और आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो कई गुना आगे बढ़े, ये मेरी हार्दिक शुभकामनाएं रहेंगी। दोस्तों, video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।